नमस्कार दोस्तों, indiaiq में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आपके पास आपकी जमीन है, आपकी आपकी जो जमीन है वो अच्छी लोकेशन में है और आप चाहते हैं आप कि आपकी जमीन पर पेट्रोल पंप खोला जाए, चाहे वो किसी भी कंपनी का हो, एस्सार कंपनी का हो, हिंदुस्तान पेट्रोलियम का हो, इंडियन ऑयल का हो, अगर आप जमीन पर पेट्रोल पंप खोलना चाहते हैं तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि पेट्रोल पंप खोलने के नियम क्या है, पेट्रोल पंप खोलने के लिए क्या करना पड़ेगा, पेट्रोल पंप खोलने में खर्च कितना होगा, पेट्रोल पंप के लिए ऑनलाइन आवेदन कैसे कर सकते हैं। यानी कि आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अभी अगर आपके पास जमीन है अच्छी लोकेशन पे तो घर बैठे पेट्रोल पंप खोलने के लिए Online Apply कैसे करें और पेट्रोल पंप में प्रॉफिट मार्जिन कितना होता है, ये आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। सबसे पहले हम कुछ नियमों की बात कर लेते हैं। सबसे पहले अगर हम पेट्रोल पंप के कुछ नियमों की बात करें तो पेट्रोल पंप के लिए अप्लाई करने वाले की उम्र 21 से 55 साल के बीच में होनी चाहिए, वो भारतीय नागरिक होना चाहिए और इसके अलावा वो कम से कम टेंथ पास होना चाहिए। इससे पहले हालांकि ग्रेजुएशन तक पास का नियम था, लेकिन अब उसको कम करके टेंथ पास कर लिया गया है। उसके बाद में अगर हम जमीन से जुड़े नियमों की बात करें तो संपत्ति का डॉक्यूमेंट्स जो आपकी प्रॉपर्टी है उसके पूरे होना चाहिए, एड्रेस, टाइटल वगैरह आपको ये पूरा भरना पड़ेगा। इसके अलावा संपत्ति का नक्शा भी बना हुआ होना चाहिए, आपकी प्रॉपर्टी कहां। इसके अलावा जमीन अगर एग्रीकल्चर लैंड है तो उसको आपको नॉन एग्रीकल्चर लैंड में कन्वर्ट करवाना पड़ेगा। अगर आपका अपना जमीन नहीं है तो जमीन के मालिक से आपको एनओसी लेनी पड़ेगी, यानी कि नॉन ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लेना पड़ेगा। और इसके अलावा जिस जमीन पर आप पेट्रोल पंप लगवाना चाहते हैं वहां पर अगर पानी और बिजली का कनेक्शन है तो ये आपके लिए प्लस पॉइंट है, ये आपके लिए अच्छी बात है। इसके अलावा अगर हम कुछ और नियमों की बात करें तो अगर जमीन आपका ग्रीन बेल्ट में है तो वहां पर आप पेट्रोल पंप के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं। अगर आपने जमीन लीज पर लिया है तो आपके पास लीज एग्रीमेंट होना बहुत जरूरी है। अगर आपकी खुद की जमीन है तो रजिस्टर्ड सेल डीड होनी चाहिए और लीज पर लिया हुआ है तो लीज डीड होना भी जरूरी है। अगर जमीन आपके किसी परिवार के सदस्य के नाम पर है तो भी आप पेट्रोल पंप के लिए अप्लाई तो कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए उस मेंबर से भी एनओसी आपको लिखवानी पड़ेगी और एफिडेविट बनवाना पड़ेगा। अब उसके बाद में हम बात करते हैं Online Apply कैसे करते हैं पेट्रोल पंप के लिए। देखिए, पेट्रोल पंप के लिए मुख्य रूप से तीन कंपनियां जो पेट्रोल पंप खोलती है, एस्सार है, हिंदुस्तान पेट्रोलियम है और भारत पेट्रोलियम। इसमें एस्सार जो कि नई कंपनी है, ज्यादा विस्तार नहीं कर पाई है, उससे ज्यादा आजकल ज्यादा पेट्रोल पंप्स की जरूरत रहती है, ज्यादा फ्रेंचाइजी लेने वाले लोगों की जरूरत रहती है। तो आज इस वीडियो में हम एस्सार पर Online Apply कैसे करते हैं इस बारे में आपको बताएंगे। जब आप एस्सार कंपनी के लिए Online Apply करना चाहते हैं, Online Apply का मतलब ये होता है कि आप कंपनी तक घर बैठे पहुंच बनाते हैं। उसके बाद कंपनी आपने जो लोकेशन दी है उस पर आएगी, आपके कॉन्टैक्ट नंबर से आपसे कॉन्टैक्ट करेगी, आपसे बात करेगी, आपकी जमीन का मौका मुआयना करेगी और उसके बाद में ये तय करेगी कि हमें यहाँ पेट्रोल पंप लगाना है या नहीं। सबसे पहले आपके पास वो Online Apply करने के दो ऑप्शन होते हैं। आप एस्सार कंपनी की ऑनलाइन वेबसाइट पर जाएंगे, W W W dot S R oil dot co dot in पर। जब आप होम पेज पर जाएंगे तो आपके सामने पहला ऑप्शन यहाँ पर होगा बिकम अ फ्रेंचाइजी, इस पर आप ओके करके भी जा सकते हैं। और दूसरा यहाँ पर नीचे जो फ्रेंचाइजी का ऑप्शन है इसमें आप अप्लाई ऑनलाइन पर ओके करेंगे। जब आप अप्लाई ऑनलाइन पर ओके करेंगे तो आपके सामने एक फॉर्म खुलेगा जिसमें आपको अपनी जनरल डिटेल भरनी है। उस जनरल डिटेल में आपको सबसे पहले अपना यहाँ पर नाम डालना है। आप जो भी अपना नाम है वो डालेंगे। आप यहाँ पर अपने मोबाइल नंबर जो भी हो, मैंने ऐसे ही डायल कर लिए है। उसके बाद में यहाँ पर आप ईमेल आईडी डालेंगे। ये दोनों परफेक्ट डालनी है क्योंकि ईमेल आईडी पर आपको सारी डिटेल भेजी जाएगी, आगे के फॉर्म भेजे जाएंगे जो आपको भर करके वापस ऑनलाइन सबमिट करने हैं। और अपने मोबाइल नंबर से आपसे वो कॉन्टैक्ट करना चाहेंगे तो इसी मोबाइल नंबर पर जहां जो आप यहाँ पर भरेंगे उस पर आपसे कॉन्टैक्ट करेंगे। दूसरे नंबर पर आपने ये इस हमारे बारे में कहां से जाना, ये कंपनी पूछती है, क्योंकि अक्सर जब कंपनी को जरूरत होती है कि भाई जैसे राजस्थान के जोधपुर में देचू के पास में आप इनको एक पेट्रोल पंप लगाना होता है तो ये ऐड निकालते हैं, अक्सर न्यूज़पेपर में भी निकालते हैं, अपनी वेबसाइट्स पर भी निकालते रहते हैं। तो आपको कहां से पता चला न्यूज़पेपर, जैसे मैं उदाहरण के लिए न्यूज़पेपर ऐड ले लेता हूं। उसके बाद में आपको यहां पर स्टेट सेलेक्ट करना है। स्टेट में आप जैसे राजस्थान सेलेक्ट कर लेते हैं उदाहरण के लिए, आप कहीं पर भी इंडिया में कहीं पर भी है आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद में राजस्थान के अंदर आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है। जैसे डिस्ट्रिक्ट के तौर पर मैं यहाँ पर बीकानेर सेलेक्ट कर लेता हूँ। ये करके आप जब यहाँ पर सबमिट करेंगे, जैसे उदाहरण के रूप में मैं यहाँ पर सबमिट कर लेता हूँ तो आपके ऊपर एक डिटेल लिखी आएगी, वैलिड ईमेल मांग रहा है, सही तरीके से ईमेल यहाँ पर नहीं डाला हुआ, मैंने ईमेल नहीं डाला था। ईमेल आप जो भी है ओके कर लीजिए और उसके बाद में आप सबमिट कीजिए। जब आप सबमिट करेंगे तो आपके सामने यहाँ लिखा आ जाएगा congratulation your detail have been received with registered number. ये ये नंबर है आपके, ये आप नंबर यहाँ याद रख लेना, जो भी आपका रजिस्ट्रेशन हुआ है उसके नंबर याद रख लेना। और उसके बाद में कंपनी आपसे अपने आप कॉन्टेक्ट करेगी। और अगर कोई और आपके पास एक तरीका और भी होता है, बेहतर तरीका, कि यहाँ पर एक टोल फ्री नंबर दिए हुए होते हैं, उस पर आप कॉन्टेक्ट करके भी इनसे बात कर सकते हैं।